नमस्कार, कक्षा आठ, एक्सरसाइज तीन पॉइंट दो, इसका तीसरा प्रश्न हम करने जा रहे हैं। एक समबहुभुज की कितनी भुजाएँ होंगी यदि एक बाह्य कोण का माप 24 डिग्री हो? आइए इसको हल करके देखते हैं। देखिए बच्चों, हमने पढ़ा था बहुभुज के, किसी भी बहुभुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है? 360 डिग्री होता है। किसी भी बहुभुज के बाहर वाले सभी कोणों का योग 360 डिग्री के बराबर होता है। अब इसका एक कोण का माप है 24, समबहुभुज है, इसका मतलब सारे अंदर वाले कोण आपस में बराबर होंगे और सारे बाहर वाले कोण भी आपस में बराबर होंगे। बाहर वाले कोणों का योग है 360, सारे बराबर हैं, एक कोण का माप है 24 डिग्री, एक कोण का माप है 24 डिग्री, तो भुजाओं की संख्या कितनी होगी? भुजाओं की संख्या कितनी होगी? जितनी भुजाएँ हैं उतने ही कोण होंगे, है ना। एक कोण है 24, कुल कितने कोण है? 360 को 24 से भाग कर देंगे, 360 डिग्री को 24 से भाग कर देंगे। ठीक है बच्चों, कुल कोणों का योग है 360, एक कोण है 24, तो कितने कोण है? सारे बराबर बराबर, तो 360 को 24 से भाग कर दो। आइए हम देखते हैं, 360 इसे हम 24 से भाग कर देंगे। 24 एकम 24, 6 में से 4 गया 2, 3 में से 2 गया 1, ऊपर से उतारा 0, यह आ गया 120। 24 का पहाड़ा जब हम पढ़ते हैं तो 24 पंजे होता है 120। इसका मतलब 360 को 24 से भाग करके कितना आया? 15। इसका मतलब भुजाओं की संख्या, कितनी भुजाएँ हैं, तो हम लिखेंगे सम बहुभुज की कितनी भुजाएँ आई हैं बच्चों? 15 भुजाएँ हैं। ठीक है बच्चों, आशा करता हूं यह प्रश्न आपको सरल लगा होगा, समझ आया होगा। वैसे बहुत सरल है, इसमें कुछ है नहीं मुश्किल। ठीक है, एक कोण 24 डिग्री था, कोणों का योग है 360, तो 360 को 24 से भाग कर दिया, 15 हमें मिल गया। इस प्रकार से हमने समबहुभुज की भुजाओं की संख्या बता दी है कि इसकी 15 भुजाएँ हैं। आप इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आपको बाकी प्रश्न भी वहां पर दिखाई दे जाएं। धन्यवाद।